Hi everyone, welcome back to my channel women's styleup and मैं हूं आपकी दोस्त मंजू। आज की वीडियो में हम सीखने वाले हैं ये ब्यूटीफुल सा वाइन चाइम्स बनाना। गाइस इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा इजी है और मैंने इसे macrame के बचे हुए टुकड़ों से बनाया है गाइस। सो यहाँ पर मैं आपको डिटेल दिखा देती हूँ। ये देखिए macrame के टुकड़े हैं ना, और मैंने यहाँ साइड में इमेज लगा रखी है। तो ये सारी चीज़ें अगर आप लोगों ने भी बनाई होगी, अगर आप मेरे रेगुलर व्यूवर्स हैं तो आपके पास भी ज़रूर ये सारे मटेरियल पड़े होंगे macrame के टुकड़े वाइट कलर के। एंड इस तरह के मैंने macrame के होल्डर बनाया था, तो ये मेरे पास आधा बंडल पड़ा हुआ था। एंड इसके अलावा मैंने लाइटर लिया है, कैंडल लिया है और एक फोर इंच की रिंग ली है। तो आपको रिंग एक अलग से परचेज करनी पड़ेगी। बाकी यहाँ पर जो बेल्स है वो मैंने जो बिग वाला macrame jhumar बनाया था ये ना उसी में से बचा हुआ है और ये बीस पीस हमें लगेंगे यहाँ पर। और बीड्स हमें यहाँ पर ट्वेंटी नाइन पीस लगने वाले हैं एंड सीजर लगेगा। एंड ये जो बीड्स है ना ये ट्वेंटी नाइन पीस लगेंगे गाइस। ये मीडियम साइज़ के हैं। ये देखिए अगर आप परचेज करके बनाना चाहते हो तो परचेज कर सकते हो। और इंची टेप लगेगा मेजरमेंट के लिए और सीजर चाहिए होगा। सो इन्हीं सब की हेल्प से हमने macrame का अपना वाइन चाइम्स बनाया है गाइस और बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल दिखता है। अगर आपके पास कलरफुल macrame के टुकड़े हो तो आप उनका भी यूज़ करके कलरफुल बेल्स बना सकते हैं। सो गाइज स्मॉल बेल्स बनाने के लिए मैंने यहाँ अपने कॉर्ड के टुकड़ों में से कुछ कॉर्ड को यहाँ पर छाट कर अलग कर लिया और मैं आपको इसका मेजरमेंट दिखा देती हूँ। ये देखिए फोर इंच का मैंने वन कॉर्ड लिया है और यहाँ पर मैंने तेरह इंच का एक फोर कॉर्ड लिया है और यहाँ पर टेन इंच का फोर कॉर्ड लिया है। तो गाइज ये देखिए यहाँ पर यहाँ पर मेरा तेरह इंच वाला कट गया था। इंची टेप आपको नहीं दिख रहा होगा, आप यहाँ स्क्रीन पर मैं मैंशन कर दूँगी, आप यहाँ से चेकआउट कर लीजिएगा गाइज। एंड इसके अलावा पीच वाला कलर आपको जो कॉर्ड दिख रहा होगा ना वो आप डेढ़ मीटर ले सकते हो। एंड इस तरह से मैं कॉर्ड को स्टिक करके इस तरह से एक राउंड सर्कल बना लूँगी। और पीच वाला कॉर्ड को मैंने यहाँ पर कट नहीं किया है गाइस, डायरेक्ट बना रही हूँ। अगर आप अलग से कट करके लेना चाहो तो डेढ़ मीटर आपको लेना होगा। और यहाँ पर मैं टेन इंच वाला कॉर्ड सबसे पहले लूँगी। एंड कॉर्ड का एक सिरा पकड़ते हुए इस तरह से हमें मेज़र करना होगा। तो ये देखिए साढ़े तीन इंच पर मैंने मेज़र कर लिया और इस तरह से यहाँ से मैंने फोल्ड कर लिया और इसे इस तरह से अपनी सिक्स इंच की जो हमने रिंग तैयार की थी कॉर्ड की बनाकर इसमें इस तरह से अटैच करना है गाइस। अटैच करने का तरीका ये देखिए, अब दूसरा सिरा पकड़ते हुए मैं इसी में वापस से पाइपिंग कर रही हूँ तो बहुत ही ईजिली से अटैच हो जाएगा गाइस। ये देखिए कितने अच्छे से अटैच हो गया यहाँ पर। अब यहाँ पर मैं अपना तेरह इंच वाला कॉर्ड लूँगी और इससे हम मेज़र नहीं करेंगे, बस बीचों बीच से हाफ एंड हाफ फोल्ड कर देंगे, यानी दोनों सिरे मिलाते हुए बराबर करके इस तरह से अटैच करना है। और अटैच करने का सेम तरीका है गाइस। ये देखिए इस तरह से हमने इसे कॉर्ड को अटैच किया ना। अब इसके दोनों सिरों को ये देखिए एक साइड का लेफ्ट साइड वाला हमने लेफ्ट साइड और राइट साइड वाला हमने राइट साइड वापस से पाइपिंग करना होगा। तो इस तरह से आपको सभी कॉर्ड को इसमें हमें अटैच करना होगा। तो वन बाई वन हमें सभी कॉर्ड को इस तरह से अटैच कर लेना होगा। पहले हमने टेन, फिर तेरह इंच वाला, फिर टेन इंच वाला लेंगे, फिर तेरह इंच वाला और फिर देखिए मैंने साढ़े तीन इंच पर टेन इंच वाला लिया और मार्क किया। एंड अगेन हम इस तरह से यहाँ पर अटैच कर रहे हैं गाइस। तो अटैच करने को आप ध्यान से देख लो, बिल्कुल ऐसे आपको अटैच करना है, आपको इधर उधर अटैच नहीं करना है, नहीं तो आपकी जो बेल है वो ख़राब हो जाएगी। तो इस तरह से इसके सिरे को पकड़ते हुए आप इस तरह से दोनों साइड इस तरह से एक एक बार पाइपिंग कर लें।
एंड वापस से अब हम अपना तेरह इंच वाला कॉर्ड लेंगे और इसके दोनों सिरों को मिलाकर वापस से वैसे ही हम यहाँ पर अटैच करेंगे। तो सेम प्रोसेस को हम पूरी रिंग में कंप्लीट कर देंगे जो हमारे फोर फोर कॉर्ड थे, यानी टोटल हमने इसमें एट कॉर्ड यहाँ पर अटैच किए हैं गाइस। ये देखिए ये डबल वाला है, फिर टेन इंच वाला है। तो इस तरह से आप देख लीजिए फोर फोर कॉर्ड आए हैं, यानी टोटल हमने एट कॉर्ड इसमें अटैच कर लिया और ये सिक्स इंच की हमारी रिंग थी और हमने जो कॉर्ड से रिंग बनाई है। अब मैं यहाँ पीच कलर वाला कॉर्ड ले रही हूँ गाइस। यहाँ पर मैंने बताया जैसा कि मैंने कट नहीं किया, अगर आप कट करके लेना चाहो तो आप ये डेढ़ मीटर का अलग से कट करके ले सकते हो। एंड इस तरह से आपको फोल्ड करना है, ये देखिए इस तरह से नहीं करना है गाइस, इस तरह से नहीं, इसको सामने की तरफ रखते हुए इस तरह से आपको यहाँ पर एक सर्कल बना लेना और इस सर्कल में इसका एक सिरा पकड़ते हुए यहाँ पर अटैच कर लेगा। इस यहाँ पर मैं पाइपिंग कर रही हूँ, अगर आपको नहीं समझ में आ रहा होगा तो आप डायरेक्ट डेढ़ मीटर का कट करके पाइपिंग कर लो, क्योंकि मेरे कॉर्ड बहुत ज़्यादा बड़े हैं तो मैं इस तरह से इसको पाइपिंग करूँ। ये देखिए ये भी पाइपिंग करने का ही तरीका है गाइस। बस थोड़ा जब आपके कॉर्ड जॉइंट रहते हैं तो आप मेन कॉर्ड को ना घुमाते हुए अपने जो अटैच किया है शॉर्ट वाले कॉर्ड में उसको मूव करा रही हूँ। तो बस ये सिंपल सी पाइपिंग है गाइस, ज़रूरी नहीं है कि आप ऐसे ही पाइपिंग करो। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा हो तो आप बस डेढ़ मीटर का कॉर्ड कट करो और जैसे आप नॉर्मली पाइपिंग करना स्टार्ट करते हो बिल्कुल वैसे ही स्टार्ट कर दो तो बहुत ईजिली से हो जाएगा। और यहाँ मैं वन वन कॉर्ड को पकड़ते हुए देखिए मेरी फर्स्ट लाइन की पाइपिंग हो रही है, बिल्कुल ऐसे आपको करनी है और फर्स्ट लाइन हमें ऐसे ही पाइपिंग करनी होगी गाइस। तो ये देखिए बहुत ही सिंपल है गाइस, अगर आप ध्यान से देखोगे ना तो आपको आ जाएगा और काफ़ी सारे लोगों को मुझे लगता है आता भी होगा। सो इस तरह से हमने इसमें पाइपिंग किया, सभी कॉर्ड को वन बाई वन पाइपिंग कर लेंगे और ये पूरा सर्कल हमें ऐसे ही तैयार करना है गाइस। एंड अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा गाइस। ऐसे ही हमने पूरे सर्कल को कंप्लीट करना होगा। सो, यहाँ पर मैंने अपने पूरे सर्कल को कंप्लीट कर दिया है, ये देखिए। एंड यहाँ पर मैं आ गई हूँ वापस से यहाँ जहाँ मैंने कॉर्ड को अटैच किया था और ये जो हमारा कॉर्ड है ना इसे हम इसमें एक नॉट लगा देंगे निशानी के तौर पे, ताकि हमें याद रहे कि हमने यहीं से अपनी लाइन को स्टार्ट की है। एंड इस तरह से अब हम वापस से पाइपिंग स्टार्ट करेंगे। तो ये देखिए हमने निशानी के तौर पे लगाया, इसके बगल में एक आपको शॉर्ट वाला कॉर्ड जो हमने साढ़े तीन इंच छोड़ा था अब उसको भी लेते हुए यहाँ पर दो कॉर्ड को हम एक साथ मिलाकर पाइपिंग कर रहे हैं गाइस। तो यहाँ पर हमने दो कॉर्ड को पकड़कर पाइपिंग कर रहे हैं, तो आप ध्यान दीजिएगा गाइस जो शॉर्ट वाला कॉर्ड था उसको भी मैंने इसमें यहाँ पर अटैच कर लिया है ताकि जो हमारा बेल का डिज़ाइन है ना वो अच्छे से यहाँ पर आए। सो गाइस ये देखिए ये जो हमारे कॉर्ड है ना नेक्स्ट, ये हमारे तेरह इंच वाले जो हमने कॉर्ड अटैच किए थे उसका हम एक कॉर्ड यहाँ पर अब हम पाइपिंग करें। पहले हमने दो कॉर्ड पाइपिंग किया था ना, बट यहाँ पे हम एक कॉर्ड को लेते हुए पाइपिंग कर रहे हैं। तो आपको ये यही बात ध्यान देनी है गाइस कि हमने जो तेरह इंच वाली कॉर्ड थी उसको अलग अलग पाइपिंग किया है। तो इस तरह से ये देखिए हमने दो कॉर्ड को सिंगल सिंगल पाइपिंग किया ना, अभी ये देखिए अब यहाँ पर ये देखिए दो कॉर्ड को मैंने पहले एक साथ पाइपिंग किया, फिर दो सिंगल सिंगल कॉर्ड पाइपिंग किया, फिर अब हम नेक्स्ट लाइन में यहाँ पर नेक्स्ट टाइम यहाँ पर दो कॉर्ड को पकड़ते हुए पाइपिंग करेंगे गाइस। ये देखिए ये जो दो कॉर्ड है ना अब इससे भी हम पाइपिंग करेंगे।
तो यहाँ पर ये देखिए, पहले मैंने दो कॉर्ड लिया था, फिर सिंगल कॉर्ड को पाइपिंग किया, अब फिर से मैं दो कॉर्ड को पाइपिंग कर रही हूँ। तो अब अगर आप नीचे से ध्यान दो ना गाइस, तो सिंपली सा ऐसे ही हमें पूरे अपने कॉर्ड को पाइपिंग करना होगा। बहुत ईजी है ये, ऐसे ही हम अपनी पूरी सर्कल को कंप्लीट कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने अपने सेकेंड लाइन को कंप्लीट कर लिया है गाइस, ये देखिए। और यहाँ पर जो मैंने नॉट लगाई थी निशानी के तौर पे, तो इसी से हमें पता चल गया कि हमारी यहाँ पर सेकंड लाइन कंप्लीट हो गई। अब यहाँ पर ये जो कॉर्ड है ये देखिए, इसमें बहुत ज़्यादा ऐठन हो जाती होगी। तो अगर आपके भी साथ ये प्रॉब्लम हो तो बस आपको इस तरह से इसको पकड़ते हुए खींचते हुए जाना है नीचे की तरफ, और आपको इस तरह से जब आप इसे हवा में उठाओगे ना तो ये कुछ इस तरह से रोटेट होकर खुल जाती है। तो अगर आपकी कॉर्ड में भी इस तरह की ऐठन आ जाए तो आप इस तरह से इसे खोल लो और वापस से अपना पाइपिंग कंटिन्यू करो। तो अब हम यहाँ पर थर्ड लाइन बनाएंगे और थर्ड लाइन बनाने के लिए सेम जैसा कि अभी हमने सेकंड लाइन बनाया बिल्कुल वही प्रोसेस है। दो कॉर्ड को पकड़ते हुए हम पाइपिंग कर रहे हैं और एक कॉर्ड से दो बार हमें लपेटा लगाना है, तभी वो पाइपिंग, एक पाइपिंग काउंट होती है। और ये हमारी थर्ड लाइन है गाइस। तो ये देखिए, और फिर से हम सिंगल सिंगल कॉर्ड को पाइपिंग कर रहे हैं। तो इस टाइम आपको पाइपिंग करते वक्त बस एक ही बात ध्यान देनी है, नीचे से जो आपने तेरह इंच की कॉर्ड अटैच की उसको सिंगल सिंगल कॉर्ड को पकड़ते हुए पाइपिंग करना है, और जो आपने टेन इंच की कॉर्ड अटैच की है उसको आपको टू टू कॉर्ड पकड़ते हुए पाइपिंग करना है। तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा गाइज। तो ऐसे ही हम अपनी ये लाइन भी कंप्लीट कर लिए। देखिए हमारे यहाँ पर थर्ड लाइन भी कंप्लीट हो गई है पूरी तरह से। अब हम अपनी फोर्थ लाइन स्टार्ट करने से पहले यहाँ पर ये जो शॉर्ट वाले कॉर्ड है ना सारे, इन्हें हमें अटैच करना होगा। तो ये देखिए, ये हम ये इस कॉर्ड को कट कर कर यहीं पे स्टिक कर लेंगे। तो अभी हम इसे सभी कॉर्ड को ऐसे ही स्टिक कर देंगे कट करके। यहाँ वाला मैं सबसे पहले जो अलग से कॉर्ड अटैच किया था इसे स्टिक कर रही हूँ। एंड इसके बाद से यहाँ पर ये देखिए हमारी नॉट है ना, और यहाँ पे ये देखिए ये जो जितने भी शॉर्ट शॉर्ट कॉर्ड आपको दिख रहे होंगे ना, इन सभी को अब हमें यहीं पर एंड करना है इसे कट कर कर। तो इसे कट कर कर आपको कैसे स्टिक करना है ये देख लीजिएगा। जिस तरह से मैंने कट किया ना एक कॉर्ड को, एंड इस तरह से इसे लाइटर की हेल्प से स्टिक कर ले अंदर की तरफ। तो ऐसे ही सभी कॉर्ड को हम यहाँ पर स्टिक कर लेंगे। सो गाइज ऐसे ही मैंने सभी कॉर्ड को यहाँ पर स्टिक कर लिया, ये देखिए। एंड वापस से अब हम पाइपिंग स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पर हमने थर्ड लाइन बना ली थी और ये देखिए हमारी नॉट से निशानी हमें पता चल गई। अब हम फोर्थ लाइन अपनी स्टार्ट कर रहे हैं। तो इस तरह से आपको फोर्थ लाइन स्टार्ट करनी है। देखिए दो कॉर्ड को पकड़ते हुए हमें पाइपिंग करना है गाइस। तो इस लाइन में हमें सभी कॉर्ड को दो दो कॉर्ड को पकड़ते हुए यहाँ पर हम पाइपिंग कर रहे हैं। सो गाइज इस लाइन में आपको ध्यान देना है कि मैंने सभी कॉर्ड को दो दो कॉर्ड को पकड़ते हुए हम पाइपिंग कर रहे हैं। बहुत ही सिंपल सा है गाइज, आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ जाएगा अगर आप ध्यान से video को देखते हो तो, क्योंकि video के स्क्रीन पे भी मैंने डिटेल मेंशन कर दिया। और ये देखिए हमारी चौथी लाइन कंप्लीट हो गई। अब हम पांचवी लाइन स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ नॉट के पास से हमें हमेशा पता चल जाता है गाइस कि ये हमारी लाइन कंप्लीट हो गई है, तो इसलिए आप एक जगह नॉट ज़रूर लगा लें अपने स्टार्टिंग में। एंड यहाँ पर ये देखिए मैं चार कॉर्ड को छोड़ दूंगी, यानी चार कोने बना लेने होंगे आपको यहाँ पर बेल्स के पास ऊपर के साइड। तो इस तरह से चार कॉर्ड आप निकालें एंड बाकी के कॉर्ड जितने भी ये ऊपर है अब दिख रहे हैं ना, इन्हें हमें अंदर इंसर्ट करना होगा। ये जो होल जैसा दिख रहा होगा ना इसके, इसमें इसे इंसर्ट करते हुए आपको इस साइड की तरफ सभी कॉर्ड को नीचे की तरफ निकाल देना होगा इसी तरह से।
क्योंकि यहाँ पर इस कॉर्ड का हमें कोई भी यूज़ नहीं है, वो नीचे की तरफ हमारे बेल्स में घंटी बनाने के काम आएगी। तो इस तरह से डालकर अंदर अच्छे से खींच ले बिल्कुल टाइट से एंड ऊपर की तरफ ये देखिए हमारी अब जो पांचवी लाइन है हमें कुछ इस तरह से बनानी है। वन वन कॉर्ड से हमें सिंगल सिंगल लपेटा लगाना है गाइस। तो ये देखिए सिंगल सिंगल टाइम हम पाइपिंग कर रहे हैं वन वन कॉर्ड से। एंड गाइज अगर आपको कुछ भी समझ में नहीं आता है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो और बाकी की सारी डिटेल भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर रखी है, तो आप वहाँ से भी एक बार चेकआउट जरूर किया करो गाइज। तो इस तरह से ये देखिए मैंने अपनी बेल्स की फाइव लाइन कंप्लीट कर ली है एंड यहाँ पर जो नॉट है ना इसी से हमें पता चलता है गाइस। तो यहाँ पर अब हम दो दो कॉर्ड को पकड़ते हुए पाइपिंग कर रहे हैं। तो ये हमारी नेक्स्ट लाइन है गाइस। ये देखिए इस तरह से हमने पाइपिंग किया। अब यहाँ भी दो कॉर्ड को पकड़ते हुए पाइपिंग करेंगे। तो इस तरह से अब हमारे कॉर्ड हो गए पाइपिंग ना, तो हम इस तरह से टू या थ्री टाइम लपेटा लगाकर कट कर कर यहीं पे स्टिक कर देंगे। सो ये देखिए इस तरह से मैंने लपेटा लगाया और यहाँ पर ऐसे आपको लाइटर की हेल्प से या कैंडल की हेल्प से आप इसे स्टिक कर लो। और इसी के साथ देखिए हमारा स्मॉल साइज़ का बेल यहाँ पर बन के कंप्लीट हो गया गाइस। और इसे हम पूरा अच्छे से टाइटली से खींच लेंगे एंड नीचे का भी हिस्सा हम अच्छे से खींच लेना है ताकि कहीं से भी कुछ भी दिखाई ना दे। अब आगे का प्रोसेस के लिए यहाँ पर हमने फिर से कॉर्ड लिया है और ये देखिए ये सिक्स इंच का कॉर्ड हमने उसमें से कॉर्ड के टुकड़े में से यहाँ छाटा है। और ये जो कॉर्ड का टुकड़ा है ये हमारा है, मैं आपको दिखा देती हूँ मेज़र करके। ये देखिए ट्वेंटी सेवन इंच लिया है गाइस। मैं आपको इंच में सारे मेज़रमेंट दिखा रही हूँ यहाँ पर, तो आप ध्यान दीजिएगा। तो टू कॉर्ड हमने ट्वेंटी सेवन इंच के लिए हैं और टू कॉर्ड हमने सिक्स इंच के लिए हैं और इन चारों कॉर्ड को हमें इन चारों कॉर्ड में अटैच करना है। अब दो कॉर्ड में हमने ये दो सिक्स इंच के कॉर्ड को अटैच करना है इस तरह से। सो अटैच करना है कुछ इस तरीके से जैसा कि मैंने अभी दिखाया गाइस। तो ऐसे ही मैंने अटैच कर लिया, ये देखिए। एंड साइड में आपको दोनों लॉन्ग लॉन्ग वाले कॉर्ड रखने हैं, यानी जो ट्वेंटी सेवन इंच के थे, और उससे हमें सिंगल साइड वाला नॉट लगाना है। तो बहुत ही सिंपल है, ये देखिए सिंगल साइड वाला हम नॉट लगा रहे हैं। बार बार एक ही साइड से जब आप कॉर्ड को मूव कराते हो ना तो सिंगल साइड वाली नॉट हो जाती है गाइस, और ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगती है। इसलिए मैं ज़्यादातर अपने हर डिज़ाइन में इसे ज़रूर ऐड करती हूँ, क्योंकि ये वाला डिज़ाइन मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है बेल्ट बनाने के लिए। तो ऐसे ही हम इसे बना लिया है यहाँ पर, ये देखिए। एंड मैं आपको दिखा देती हूँ, मैंने इसे ढाई इंच तक बुना है। तो इस तरह से आपको ढाई इंच तक यहाँ पर नॉट बनानी है। एंड इसके बाद से हम सिंपल वाली नॉट बनाएंगे। तो यहाँ से मैंने अब सिंपल वाली not start की, तो वन मैंने सिंपल वाली नॉट बना ली है, यानी दोनों साइड वाली। एंड उसके बाद से ये देखिए मैं यहाँ पर एक और नॉट बनाऊंगी सिंपल वाली, बट इसे बनाते वक्त मैं एक बात का ध्यान देती हूँ गाइस। तो ये देखिए आपको वन इंच यहाँ पर छोड़ देना है कॉर्ड को। वन इंच छोड़ने के बाद आपको नॉट लगानी है। और फिर जब आप सेकेंड not लगाओगे ना तो आपको यहाँ पर मैंने वन इंच छोड़ा, तो अब नेक्स्ट वाले नॉट के टाइम आपको डेढ़ इंच छोड़ना है, यानी one and half metre inch sorry guys inch छोड़ना है।
यानी डेढ़ इंच के करीब मैंने सेकंड टाइम not लगाते वक्त छोड़ा है। अब जब मैं थर्ड टाइम not लगाऊंगी तो यहाँ पर टू इंच के करीब यहाँ पर मैं ये देखिए टू इंच मैंने मार्क किया और फिर से मैं नॉट लगाऊंगी। तो पहले मैंने वन इंच पे नॉट लगाया, फिर मैंने टू इंच पे नॉट, डेढ़ इंच पे नॉट लगाया, फिर मैंने टू इंच पे नॉट लगाया। सो गाइज आपको यहाँ पर बस इतनी बात ध्यान देनी है कि हर नॉट में मैंने हाफ हाफ इंच ऐड करती गई हूँ। तो फर्स्ट वाली वन इंच की, फिर डेढ़ इंच की, फिर टू इंच की, ऐसे ही हमने थ्री नॉट यहाँ पर कंप्लीट कर ली। और इसे ऊपर से पकड़ते हुए जब आप यहाँ पर खींचोगे ना तो ये देखिए कितना प्यारा सा बटरफ्लाई जैसा हमारा डिज़ाइन बन जाता है। अब इसके बाद से ये जो बीच के दो कॉर्ड है ना, इसमें मैं अपना मीडियम साइज वाला ये जो बीट है ना मैं इसे अटैच कर रही हूँ इस तरह से। एंड अब हम अपनी सिंपल वाली नॉट लगाएंगे जो दोनों तरफ से लगाई जाती है गाइज, वो वाली नॉट लगाएंगे। ये देखिए वन not हो गई ना, तो ये देखिए अब हम अपनी नेक्स्ट not ऐसे ही लगाते हुए पूरी अपनी फाइव not यहाँ पे हमें ऐसे ही लगानी है। तो ये देखिए टू not हमने लगा दिया, तो ऐसे ही हमें टोटल फाइव not यहाँ पर लगानी है। तो ये देखिए one two three four five, one two three four five. तो ऐसे हमने दोनों साइड से काउंट कर लेना होगा उभरी उभरी नॉटों को। तो फाइव फाइव not हमने फाइव not यहाँ पर लगाई है और यहाँ पर इस तरह से हमारा बेल आ गया है गाइस। और नीचे के हिस्से पर हमें यहाँ पर बीट और गदा अटैच करना है। तो ये देखिए हमने मीडियम साइज वाला यहाँ बीट लिया ना और इसमें मैं यहाँ पर बेल अटैच कर रही हूँ गाइस एंड इसे स्टिक कर दूंगी यहाँ पर। तो ये देखिए मैंने स्टिक कर लिया ना। बाकी के जो है ना हमारे कॉर्ड उसे हम इससे थोड़ा सा शॉर्ट अटैच अटैच करेंगे गदा को। तो यहाँ पर देखिए मैंने वन बीट अटैच किया ना, अब मैं यहाँ गदा को रख कर देखूंगी कि इससे थोड़ा ऊपर रहे। ये देखिए इस, इसके बीट के लेवल में रहे, जो हमारा फर्स्ट बीट हमने अटैच किया था उसके लेवल में। तो इस तरह से बाकी के एक्स्ट्रा कॉर्ड को हम कट कर देंगे और सभी कॉर्ड को मैं इसी के अकॉर्डिंग कट कर रही हूँ गाइस। तो आपको फर्स्ट एक एक बेल जो बीच में आपके दो कॉर्ड के आपको एक बेल लटकानी है ना उसे बड़ा रखना है और बाकी के जो थ्री बेल आपको लगाने हैं वो थोड़े शॉर्ट लगाने होंगे। तो एक में हमारे टोटल ऐसे चार बेल्स यहाँ पर अटैच होंगे। तो ये देखिए इस तरह से स्टिक कर लेना होगा। सो, ऐसे ही मैंने यहाँ पर अपनी बेल्स को बना लिया और मैंने दो बनाया। ऐसे ही हमें टोटल फाइव बेल्स बनाने होंगे गाइस। एंड इसके बाद से यहाँ पर मैंने फोर कॉर्ड लिया है और ये दो कॉर्ड हमारे पंद्रह इंच के हैं और ये दो कॉर्ड हमारे डेढ़ मीटर के हैं, यानी टोटल फोर कॉर्ड हमने फिर से लिया है। और यहाँ पर इसे लेने के बाद ये जो मैंने बेल्स बनाया है ना इसमें हमें इसे अटैच करना होगा। तो यहाँ पर देखिए चार यहाँ भी आपको कॉर्ड दिख रहे होंगे, चार मैंने कॉर्ड अलग से लिया है। तो यहाँ पर इस कॉर्ड में मैं यहाँ पर पंद्रह इंच वाला अपना कॉर्ड यहाँ पर स्टिक कर रही हूँ। इस तरह से आपको ज्वाइंट करना होगा गाइस। ये हमारा पंद्रह इंच का कॉर्ड है और मैं आपको इंच में मेज़र बता रही हूँ, आप स्क्रीन पे भी ध्यान दीजिएगा। तो ये देखिए मैंने पंद्रह इंच वाला अटैच कर लिया, मैं डेढ़ मीटर वाला अटैच कर रही हूँ। तो इस तरह से आप बाकी के दो कॉर्ड में ये डेढ़ मीटर वाला अटैच कर लो। तो सेम ऐसे ही मैंने यहाँ पर अटैच कर लेना है। तो ये देखिए अटैच हो गया है गाइस। एंड यहाँ पर इस तरह जो ये बेल्स में आपको इतना हिस्सा दिख रहा है ना, मैंने इतना हिस्सा इसमें बना लेना है। तो यहाँ पर इसी तरह से मैं इसमें इतना हिस्सा बना ली हूँ। ये देखिए गाइस यहाँ तक मैंने कंप्लीट कर लिया है इसी के तरह जैसा कि मैंने ऊपर ऑलरेडी आपको बता रखा है।
तो यहाँ तक मैंने इस डिज़ाइन को कंटिन्यू कर दिया। अब इसके बाद से ये जो कॉर्ड हमारे पास एक्स्ट्रा बच गई है ना, यहाँ पर फाइव नॉट हमने छोड़ के, ये देखिए फाइव नॉट होगी, इसे आप काउंट करोगे तो यहाँ पर फाइव नॉट है ना। अब इस नॉट को छोड़ते हुए हमें यहाँ के बाद से अब यहाँ पर बीस नॉट ऐसे ही बनाने होंगे, यानी ट्वेंटी नॉट हमें अगेन बनाना है गाइस। वो फाइव नॉट को आपको काउंट नहीं करना, अगर आप उस फाइव नॉट को भी काउंट करोगे ना तो यहाँ से अगर आप काउंट करोगे पूरा एंड तक तो आपको ट्वेंटी फाइव नॉट मिलेंगे, यानी पच्चीस नॉट. तो आप हमेशा उभरी वाली साइड की गांठों को काउंट करो। ये देखिए मैं काउंट करके दिखा रही हूँ गाइस। तो यहाँ से टोटल ट्वेंटी फाइव नॉट हमने यहाँ पर बना लिया है। सो, ये हमारे देखिए बहुत ही बिग साइज़ का यहाँ पर हमने ये जो एक बेल्स को हमने बहुत ही बिग साइज़ का बनाया और ये जो साइड के कॉर्ड है ना आपको दिख रही होगी एक्स्ट्रा थोड़ी बहुत, इसे आप कट करके यहीं पे स्टिक कर दो गाइस। इस तरह से मैं इसे यहीं पर स्टिक कर दूंगी। सो गाइस फोर बेल्स को हमने एक नाप का बनाया है, बट एक बेल को हमने बेल्स जो हमने बनाया है घंटी, इसे मैंने थोड़ा बड़ा रखा है क्योंकि ये हमारे बीचों बीच में रहेगी। तो ऐसे ही टोटल हमने यहाँ पर अपनी फाइव बेल्स बना ली है। देखिए ये चार बेल्स हमारी एक साइज़ की और एक हमारी बड़ी है, एक बड़ी इसीलिए गाइस क्योंकि ये हमारे बीच में लगेगी और बाकी के हमारे किनारे पे। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है और बिल्कुल ऐसे आपको फाइव बेल्स बना लेनी है। अब हम बड़ी वाली बेल्स बनाएंगे। तो यहाँ पर बड़ी वाली बेल्स बनाने के लिए देखिए मैंने कॉर्ड लिए हैं एंड रिंग लिया है। तो यहाँ पर मैं आपको मेजरमेंट दिखा देती हूँ। ये देखिए ये हमारा सत्रह इंच का कॉर्ड है एंड ये वाला कॉर्ड हमारा बीस इंच का है गाइस। ये देखिए ये हमारा बीस इंच का है। दोनों ही कॉर्ड हमारे नाइन नाइन कॉर्ड है, यानी नौ नौ कॉर्ड हमने लिए हैं। एंड ये फोर इंच का हमारा रिंग है एंड इस रिंग में हमें इस कॉर्ड को अटैच करना है। तो ये जो हमारी सत्रह इंच वाली कॉर्ड है ना, इसे हम सबसे पहले लेंगे। एंड जैसा कि हम अपनी फर्स्ट स्मॉल बेल बनाए थे ना, तो बिल्कुल वही वाला टेक्निक यहाँ भी यूज़ करना है। ये देखिए साढ़े तीन इंच इस तरह से एक साइड से किनारे को पकड़ते हुए इस तरह से मेज़र करके फोल्ड कर ले वहीं से। एंड इस रिंग में हमें सेम प्रोसेस से अटैच करना है, जैसा कि हम अपनी स्मॉल वाली बेल में अटैच किए थे ना, बिल्कुल सेम वही प्रोसेस है गाइस। ये देखिए इस तरह से अटैच किया। अब इस सिरे को इस साइड से हम एक बार पाइपिंग करेंगे और इस सिरे को एक इस सिरे इस तरफ से एक बार पाइपिंग करेंगे। तो यहाँ पर मैंने अटैच किया सत्रह इंच वाला, अब मैं यहाँ पर लूँगी बीस इंच वाला और इसके दोनों सिरे को मिलाते हुए बिल्कुल एक बराबर कर लेना है और इस तरह से रिंग में अटैच करना है। बस प्रोसेस वही है गाइस स्मॉल बेल वाला। बस यहाँ पर मैंने जो बेल में उसमें कॉर्ड का रिंग बनाया था, यहाँ पर मैं फोर इंच का रिंग ली हूँ और इस तरह से दोनों सिरे को दोनों तरफ से पाइपिंग कर लेंगे। अब फिर से मैं अपने अपना सत्रह इंच वाला कॉर्ड ली हूँ और फिर से मैं यहाँ पर साढ़े तीन इंच पर मेज़र करके फोल्ड कर लूँगी और फिर से वापस से रिंग में अटैच कर रही हूँ गाइस। सो ऐसे ही हम अपनी पूरी कॉर्ड को यहाँ पर अटैच कर लेंगे, यानी नाइन नाइन कॉर्ड है, यानी नौ नौ कॉर्ड है। टोटल हमारी अट्ठारह कॉर्ड यहाँ पर अटैच होगी इस फोर इंच की रिंग में।
सो, ऐसे हमें पूरी रिंग में अटैच कर लेनी होगी। तो यहाँ पर मैंने पूरी रिंग में अटैच कर लिया अपनी टोटल 18 कॉर्ड हमने यहाँ पर 18 कॉर्ड अटैच किया और ये जो पीच कलर की कॉर्ड है ये अगर आप अलग से लेना चाहो तो 10 मीटर लेना है गाइस कट करके। ये देखिए 10 मीटर का मैंने कॉर्ड लिया और उसको इस तरह से आपको राउंड सर्कल बनाना है और इसका एक सिरा पकड़ते हुए अटैच करना है। और आप जब भी अटैच करो तो ये देखो कि शॉर्ट वाले कॉर्ड के पास वाले जो लॉन्ग कॉर्ड है उसी में ही आपको अटैच करना है। फर्स्ट टाइम जब आप ये पीच कलर वाला कॉर्ड अटैच करो, आप जो भी कलर का कॉर्ड अटैच करो गाइस, बस आपको यही बात ध्यान देनी है कि आपने जो सत्रह इंच का कॉर्ड की अटैच किया है वहाँ से आपको स्टार्ट करनी है। और स्टार्टिंग वाले कॉर्ड के पास से ये देखिए यहाँ पर शॉर्ट वाला कॉर्ड है ना, अब इसे भी मैं वन टाइम लपेटा लगा रही हूँ और एक कॉर्ड से आपको दो बार ही पाइपिंग करना है गाइस। तो यहाँ पर ये पाइपिंग करने का ही तरीका है, बस कॉर्ड बहुत ज़्यादा लॉन्ग है तो मैं इस तरह से पाइपिंग कर रही हूँ। देखिए इस तरह से आपको राउंड बनाना है और इसमें इस तरह से कॉर्ड को अटैच करना है। बहुत ईजी है गाइस, ये देखिए इस तरह से राउंड बनाना है, उसमें कॉर्ड को अटैच करना है। तो आप एक उंगली में लपेट कर इसे राउंड बना सकते हो और इस तरह से इसमें अटैच कर सकते हो। तो ऐसे ही पूरी हम ये वाली अपनी लाइन को कंप्लीट करेंगे। सभी कॉर्ड में वन वन टाइम इसी तरह से लपेटा लगाकर अपनी फर्स्ट लाइन यहाँ पर हम कंप्लीट करेंगे। और ये जो कॉर्नर है जहाँ से हमने स्टार्ट किया, यहाँ पर एक नॉट जरूर लगा ले ताकि आपको निशानी के तौर पे याद रहे कि यहाँ से आपने स्टार्ट किया और यहीं पे आपको दी एंड करना है। तो यहाँ पर देखिए हमारा वन लाइन कंप्लीट हो गया ना गाइस, यहाँ पर ये वाला ये नॉट से हमें पता चल गया। तो यहाँ तक आने के बाद अब फिर से हम यहाँ पर इस तरह से पाइपिंग कर रहे हैं। ये देखिए सेम प्रोसेस है, वन वन कॉर्ड को पकड़ते हुए हम फिर से वैसे ही पाइपिंग कर रहे हैं। तो ये मेरी सेकंड लाइन है गाइज और सेकंड लाइन भी हम वैसे ही पाइपिंग कर रहे हैं जैसा कि हमने फर्स्ट लाइन पाइपिंग कर लिया। और ये थोड़ा मेरा खुल रहा था तो मैं इसे हल्का हल्का सेक रही हूँ गाइज इसीलिए। तो अगर आपका भी खुलने लगे तो आप सेक सकते हो इस तरह से लाइटर की हेल्प से। तो ऐसे ही कर लेने के बाद हम अपनी अपनी ये लाइन कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पर ये देखिए मेरी लाइन कंप्लीट हो गई है। अब हम अपनी टू लाइन कंप्लीट कर ली ना, तो यहाँ से मैं थर्ड लाइन स्टार्ट करूँगी गाइस। तो ये देखिए थर्ड लाइन को मैं इस तरह से स्टार्ट करूँ, दो कॉर्ड से हमें इस तरह से दो कॉर्ड को एक साथ पाइपिंग करना है। जो स्मॉल वाला कॉर्ड आपको दिख रहा था ना उससे भी इस तरह से लेते हुए पाइपिंग करना होगा। तो इस तरह से यहाँ पर मैंने पाइपिंग किया। ये देखिए दो कॉर्ड को एक साथ पाइपिंग किया ना, स्मॉल वाला लॉन्ग वाला, और ये जो लॉन्ग वाला है इसे हमने वन वन टाइम पाइपिंग करना है। जैसे कि हमने अपने स्मॉल बेल्स में बताया था ना, बिल्कुल वही तरीका मैं इस वाले बेल में भी यूज़ कर रही हूँ। बस यहाँ पे लाइन अलग है, ये मेरी थर्ड लाइन है, वो वहाँ पे सेकंड लाइन थी। सो ये देखिए दो कॉर्ड को हमने एक साथ, फिर दो सिंगल, फिर दो एक साथ, इसी तरह से मैं इस लाइन को अपनी कंप्लीट करूँगी। और ये मेरी थर्ड लाइन है गाइज। और जो पीच कलर का कॉर्ड है वो हमारा टेन मीटर है। तो अगर आप अलग से कट करके लेते हो तो टेन मीटर ले लो, अदरवाइज़ आप जॉइंट ही पूरा रख सकते हो, कोई ज़रूरी नहीं है। तो इस तरह से दो में एक साथ, फिर सिंगल सिंगल कॉर्ड, फिर टू कॉर्ड, फिर सिंगल सिंगल कॉर्ड, ऐसे ही हम अपनी पूरी ये वाली सर्कल को कंप्लीट कर लेंगे। एंड ये जो कॉर्ड है ना इसे हम यहीं पर स्टिक कर लेंगे लाइटर की हेल्प से, इस तरह से मेल्ट करके यहीं पे आपको स्टिक कर लेना होगा।
सो, इसी तरह से यहाँ पर मैंने अपनी थर्ड लाइन कंप्लीट कर ली है। ये देखिए मेरी थर्ड लाइन कंप्लीट हो गई। अब हम अपनी फोर्थ लाइन स्टार्ट करेंगे। तो फोर्थ लाइन स्टार्ट करने के लिए यहाँ पर ये देखिए इस तरह से आपको लेना है कॉर्ड को दोनों और फिर से ऐसे पाइपिंग करना है। तो इस तरह से हमने एक कॉर्ड से दो बार लपेटा लगाया और यहाँ पर इस तरह से हमारी पाइपिंग हो गई। एंड फिर से हम सिंगल सिंगल कॉर्ड में लपेटा लगाएंगे इस तरह से, यानी पाइपिंग लग कर रहे हैं गाइस। तो देखिए दो कॉर्ड को हमें सिंगल सिंगल पाइपिंग करना है और फिर दो कॉर्ड को एक साथ पाइपिंग करना है। तो ऐसे ही पूरा सिस्टम चलेगा। ये हमारी फोर्थ लाइन भी ऐसे ही चलेगी जैसे कि हमारी थर्ड लाइन थी। तो बस थर्ड लाइन के अकॉर्डिंग ही आपको अपनी फोर्थ लाइन भी बनानी है। तो इस तरह से यहाँ पर देखिए मैंने दो कॉर्ड को पकड़ते हुए पाइपिंग कर रही हूँ गाइस। सेम प्रोसेस हमने सिम जो स्मॉल वाले बेल्स थे उस पर भी किया था गाइस। तो अगर आपको वहाँ नहीं समझ में आएगा तो I think यहाँ आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। तो इस तरह से हम अपनी ये वाली सर्कल भी तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर ये देखिए मैंने ये वाला भी अपना राउंड कंप्लीट कर लिया और यहाँ पर ये देखिए फोर्थ लाइन हमारी कंप्लीट हो गई है और यहाँ जहाँ से मैंने स्टार्ट किया था वहाँ पर मैं आ गई हूँ। तो ये मेरी फोर्थ लाइन कंप्लीट हो गई। मैं फाइव लाइन बनाने से पहले ये जो कॉर्ड है ना इसे आपको अंदर के साइड स्टिक करना होगा कट कर कर। तो ये जितनी भी आपकी स्मॉल स्मॉल कॉर्ड थी ना उसे आपको अंदर के साइड ले जाना है और सीज़र के हेल्प से कट करना है और इसे लाइटर की हेल्प से मेल्ट करके वहीं पे आप स्टिक कर लो इस तरह से अंदर की तरफ। तो ये भी एक डिज़ाइन जैसा दिखता है गाइस, बहुत ही खूबसूरत दिखेगा। ये देखिए मैंने स्टिक किया ना, ऐसे ही हमें अपने सभी कॉर्ड को यहाँ पर स्टिक कर लेना होगा कट करके और जितने भी कॉर्ड बचे हैं अब उसका हम इस तरह से सिंगल सिंगल पाइपिंग करेंगे। तो ये मेरी फाइव लाइन है और फाइव लाइन में हम सिंगल सिंगल कॉर्ड को पाइपिंग कर रहे हैं। तो ऐसे ही पूरी फाइव लाइन हमने कंप्लीट कर ली अपनी और ये देखिए कितना खूबसूरत दिख रहा है ना। तो फाइव लाइन यहाँ तक आने के बाद कंप्लीट हो गई है गाइस। अब फिर से हम यहाँ पर जहाँ से स्टार्ट किए थे ये देखिए नॉट लगा है ना, अब यहाँ से फिर से हमें स्टार्ट करने से पहले ये देखिए इस तरह से हम, आप गाइस इस तरह से आप पाइपिंग करना सीख लो, बहुत ही ज़्यादा इजी होता है। तो इस तरह से लेते हुए आपको उंगली से फोल्ड करते हुए अगर आप इसमें सर्कल बना के डालोगे ना तो बहुत ईजिली से पाइपिंग हो जाएगा। तो ऐसे ही हम अपने यहाँ पर नेक्स्ट लाइन कंप्लीट करेंगे। तो ये मेरी सिक्स लाइन है गाइस। तो यहाँ पर हमारी सिक्स लाइन है और सिक्स लाइन हमने ऐसे ही कंप्लीट कर लिया है। तो ये देखिए सिक्स लाइन के अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पर टोटल एट लाइन बुना है गाइस। तो नीचे से मैंने पूरा काउंट किया तो एट लाइन तक हमने इसी तरह बना लिया। नहीं सिक्स लाइन तक मैंने आपको दिखाया ना, सिक्स लाइन में जो प्रोसेस था सेम प्रोसेस को पकड़ते हुए मैं अपने एट लाइन तक यहाँ बुनते हुए आ गई उससे, यानी सिक्स के बाद सेवन एट। अब इस तरह से दो दो कॉर्ड को पकड़ते हुए मैं यहाँ पर पाइपिंग कर रही हूँ। तो गाइस कंफ्यूज होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। मैंने सिक्स लाइन तक आपको दिखाया, फिर सेवन और एट लाइन भी सेम प्रोसेस से थी, रिपीटिंग थी, इसलिए मैंने नहीं दिखाया। अब दो कॉर्ड को पकड़ते हुए मैंने एक साथ पाइपिंग किया, फिर सिंगल कॉर्ड को पकड़ते हुए पाइपिंग किया, फिर दो कॉर्ड को एक साथ पकड़ते हुए पाइपिंग कर रही हूँ।
तो यहाँ पर गाइस आपको थोड़ा भी कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, आप वीडियो को थोड़ा सा स्लो करके देखोगे ना तो आपको समझ में आ जाएगा, या फिर आप दो बार देखोगे तो भी आ जाएगा। अब ऐसे ही मैंने पूरे अपने ये राउंड भी कंप्लीट कर लिया। तो देखिए हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो गई है, नाइन लाइन यानी नौवीं लाइन हमारी कंप्लीट हो गई है। और यहाँ पर ये देखिए ये जो हमारे कॉर्ड है ना, इस वाले कॉर्ड को हम यहाँ पर इस तरह से कट कर लेंगे। एंड जहाँ जहाँ हमने दो दो कॉर्ड हमको यहाँ पर निकाली एक साथ पाइपिंग की थी ना, वहाँ वहाँ कॉर्ड को कट कर कर यहीं पे मेल्ट करके अंदर के साइड थोड़ा सा स्टिक कर लेंगे, वो दिखेगा नहीं गाइस। बस मैंने मेल्ट इसलिए किया कि वो खुले ना। तो इस तरह से जहाँ जहाँ भी आपने दो दो कॉर्ड अटैच किए वहाँ पर आपको कट करना है और फिर नेक्स्ट वाले कॉर्ड को लेते हुए फिर से दो कॉर्ड को इस तरह से एक साथ पाइपिंग करना है। एंड ये देखिए दो कॉर्ड को मैंने एक साथ पाइपिंग किया ना। अब नेक्स्ट लाइन में फिर से जो दो कॉर्ड है ना, यहाँ पे से हम वन कॉर्ड को कट कर कर स्टिक करेंगे और जो नेक्स्ट हमारी आगे की जो एक कॉर्ड दिख रही होगी उसे इस कॉर्ड के साथ मिलाते हुए पाइपिंग करेंगे। तो जहाँ जहाँ भी आपने दो दो कॉर्ड फर्स्ट राउंड में नाइन लाइन में लपेटा लगाया था ना, वहाँ से आपको वन वन कॉर्ड को कट करके और जो एक एक कॉर्ड को हमने सिंगल सिंगल लपेटा लगाया था उसे ऐड कर लेना होगा। तो इस तरह से डबल डबल आपकी कॉर्ड आ जाएंगी। तो ये देखिए ऐसे ही हमने अपनी पूरी सर्कल को कंप्लीट करना है गाइज। सो गाइज ये हमारी दसवीं लाइन है यानी टेन लाइन हम अपनी ऐसे ही पूरी राउंड सर्कल कंप्लीट कर लेंगे ये वाला। तो यहाँ पर मैंने कंप्लीट कर लिया गाइज, ये देखिए। एंड अब हम आगे का प्रोसेस के लिए यहाँ पर जो हमारे ये देखिए नॉट है ना, यहाँ पर हम आ गए हैं। तो यहाँ पर हमारी दसवीं लाइन कंप्लीट हो गई। अब यहाँ पर जितने भी हमारे वन वन कॉर्ड दिख रहे होंगे ना आपको, दो दो कॉर्ड आपने लपेटा लगाया उसमें से आप वन वन कॉर्ड को कट कर दीजिए। और गाइज कट करते टाइम आप ध्यान दो कि जो छोटे छोटे थोड़े शॉर्ट वाले कॉर्ड हो आप उन्हें ही कट करो। तो इस तरह से कट कर ले सभी में से जहाँ जहाँ हमारे दो दो कॉर्ड है हम सभी में से वन वन कॉर्ड कट कर लेंगे। और कट करने के बाद इस तरह से लाइटर से यहाँ पर मेल्ट कर देंगे गाइज। इसके पहले मैंने दिखाया तो आपको शायद समझ में नहीं आया होगा, इसलिए मैंने यहाँ पर पहले ही दिखा दिया। तो इस तरह से मैंने सभी में से वन वन कॉर्ड कट कर लिए हैं। एंड यहाँ पर ये जो हमारी नॉट है यहीं से हम अपनी नॉट वाली आपको कॉर्ड को नहीं कट करना कट करना है गाइज, ये देखिए। एंड इस तरह से ये दो कॉर्ड को मिलाते हुए हम वापस से पाइपिंग करेंगे। तो यहाँ पर हम जब भी जब भी पाइपिंग कर रहे हैं तो दो दो कॉर्ड को ही पकड़ते हुए पाइपिंग कर रहे हैं ऊपर के साइड। और ये हमारी ग्यारहवीं लाइन है गाइस। सो गाइज ये हमारी ग्यारहवीं यानी अलेवन लाइन है और सेम हम ऐसे ही दो दो कॉर्ड को पकड़ते हुए पूरी लाइन को अपनी कंप्लीट कर लिए हैं। और यहाँ पर देखेंगे आप गाइस तो यहाँ पर एक कॉर्ड मेरी अलग से बच गई, तो इसे मैनेज करने के लिए मैं आगे वाले का दो कॉर्ड में से वन कॉर्ड को कट कर कर और यहाँ पर इसे मेल्ट कर कर थोड़ा सा स्टिक कर लूँगी और इन दोनों को एक साथ पाइपिंग कर लूँगी। तो इस तरह से आप देखोगे कि मेरे चार चार यानी एट कॉर्ड टोटल दिखेंगे। तो इस तरह से आपके एट कॉर्ड जब आ जाए तब तक आप इसे पाइपिंग कर लो। तो यहाँ पर मैं बस एक राउंड यहाँ पर पाइपिंग कर रही हूँ इस तरह से। ये देखिए पाइपिंग कर लिया ना, और इस तरह से चार चार आपको दिख रहे होंगे। इस तरह से जब आपका हो जाए तो बीच में एक होल जैसा दिख रहा होगा गाइस। ये देखिए four four cord total eight cord हमारे आ गए हैं। और ये वाला जो कॉर्ड है ना इसे हम यहीं पर अब कट कर कर स्टिक कर लेंगे।
तो बहुत ही आराम से स्टिक करो गाइस, थोड़ा अंदर के साइड स्टिक कर लो ताकि वो दिखाई ना दे। तो इस तरह से मैंने यहाँ पर स्टिक कर लिया है। एंड ये जो हमारे जो यहाँ पर मैंने नॉट लगाई थी निशानी के तौर पे, इसे मैं खोल लूँगी। और ये जो बीच के कॉर्ड है ना शॉर्ट है, और ये जो साइड में लॉन्ग लॉन्ग है तो उस लॉन्ग वाले कॉर्ड से मैं यहाँ पर सिंपल वाली नॉट लगा रही हूँ। और ये सिंपल वाली नॉट मतलब कि वही जो दोनों साइड से लगाई जाती है तो वन नॉट काउंट होती है। तो टोटल मैं यहाँ पर फोर नॉट लगाऊंगी। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देती हूँ, ये देखिए गाइस साउंड से one two three four side से आपको काउंट करना है। और सेम ऐसे ही मैं इस साइड भी अपनी नॉट लगाऊंगी। तो दो दो जो शॉर्ट कॉर्ड है उनको मैं बीच में कर लूँगी और लॉन्ग कॉर्ड को मैं साइड में करते हुए उससे मैं यहाँ पर सिंपल वाली नॉट लगाऊंगी। जैसा कि मैंने उस साइड लगाया ना अभी, सेम वैसा इस साइड भी मैं लगा रही हूँ और फोर टाइम not लगाना है। तो देखिए दोनों तरफ मैंने फोर फोर टाइम not लगा लिया है। एंड ये जो मेरी बिग साइज वाली बेल्स थी जिसमें मैंने पच्चीस नॉट बनाया था गाइज, ऊपर सबसे लॉन्ग वाली बेल, उसको मुझे लेना है। और इस तरह से बीच में जो होल दिख रहा होगा ना आपको, इस बेल में, बड़ी वाली बेल में इस तरह से आपको इसे किसी चीज़ की हेल्प से इसमें इंसर्ट कर लेना होगा। एंड यहाँ पर ये देखिए इस तरह से हो जाने के बाद ना ये दो जो हमारे कॉर्ड है ना, इस कॉर्ड के जो हमने फर्स्ट नॉट लगाई थी उसके दोनों तरफ से दोनों नॉट में से दो दो को फोर कॉर्ड को लेते हुए इस तरह से मैंने नॉट लगाया है ताकि यहाँ पर भी एक सर्कल सा तैयार हो जाए ऊपर साइड की तरफ। फिर ये जो दो कॉर्ड है हमारे बेल के जो मैंने अभी अभी अटैच किए वाले, इसको आपको इसके सर्कल के अंदर डाल लेना है। और इस तरह से आपको यहाँ पे एक सिंपल सी नॉट लगानी है, यानी चार यहाँ पर जो हमने दोनों दोनों तरफ नॉट लगा लिया, वन वन नॉट केवल हमने लगाया गाइस। और मैं आपको यहाँ पर डिटेल में दिखाती हूँ। ये देखिए इस तरह से आप खींचोगे ना तो ये यहाँ पर बहुत ही खूबसूरत सा डिज़ाइन बन जाता है। सो गाइस यहाँ पर मैं थोड़ा सा आपको समझा देती हूँ। ये देखिए जो मैंने बेल से टच किया ना, इसे आप खींचोगे ना तो ये ऊपर नीचे होगा। इसे मैंने बिल्कुल भी टच नहीं किया, जो ऊपर वाले कॉर्ड थे मैंने उसी से नॉट लगाया, अगर आपको नहीं समझ में आया हो तो। एंड इसके बाद से हम यहाँ बीट लेंगे और बीट से इस तरह से इसे खींच लेंगे टाइटली सा। और यहाँ पर टाइट सा खींचने के बाद एक नॉट लगा दो गाइज, अदरवाइज वो अटकेगा नहीं। तो इस तरह से आप नॉट लगा लो एक सिंपल सी, और बिल्कुल उसके पास से एकदम लगाना है और टाइट सी नॉट लगाना है और एकदम करीब से लगाना है इस तरह से। एंड इस तरह से नॉट लगा लेने के बाद यहाँ पे जो साइड साइड में आपको फोर फोर कॉर्ड दिख रहे होंगे ना, तो यहाँ पर जो सबसे मेरी छोटी कॉर्ड है वो डेढ़ इंच की है। ये देखिए डेढ़ इंच की है ना, तो मैं उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे बाकी के कॉर्ड को भी कट कर लूँगी। एंड यहाँ पर कट कर लेने के बाद मैं दो दो कॉर्ड को पकड़ती हूँ इस तरह से मीडियम साइज वाला अपना बीट अटैच कर रही हूँ और इसे मैं लाइटर के हेल्प से यहीं पर स्टिक कर लूँगी इस तरह से। एंड सेम ऐसे ही हम अपने दूसरे साइड भी अपने दो कॉर्ड को कट कर कर इसी तरह से बीट को अटैच कर लेंगे और सेम वही प्रोसेस मुझे इस साइड भी कंप्लीट कर लेना होगा। सो, यहाँ पर मैंने कंप्लीट कर लिया। ये देखिए दोनों तरफ हमारी बन गई। अब ये जो ऊपर वाले दो कॉर्ड आपको दिख रहे होंगे, यहाँ पर थोड़े से मेरे कॉर्ड खराब हो गए, तो मैं इसे कट कर कर यहाँ पर लाइटर के हिसाब से स्टिक कर दूंगी, तो जिससे हमारा एक हुक बन जाता है। और इस हुक में आप आसानी से अपने इसे कहीं भी हैंग कर सकते हो। अगर आप इतना बड़ा नहीं रखोगे तो आपका वाइन चाइम्स जो है ना वो हवा में इधर उधर मूव नहीं होगा, तो इसलिए आपको थोड़ा लॉन्ग रखना है ऊपर वाला।
एंड इसके बाद से ये जो हमने बेल्स बनाई थी ना फोर अपनी स्मॉल साइज़ वाली, ये हमारी थोड़ी छोटी वाली है, बिग वाली तो हमने इसमें अटैच कर ली थी। तो इसे भी हम इसमें अटैच करेंगे। तो इसे अटैच करने के लिए आप कहीं भी एक जगह इसे थोड़ा सा रिंग में स्पेस बना ले और एक जगह से आपको स्टार्ट करना है इसे अटैच करना। तो किसी नुकीली चीज़ की हेल्प से यहाँ पर इस तरह से अटैच कर ले। तो यह देखिए मैंने एक साइड अटैच किया ना गाइस, इस तरह से सेम ऐसे ही मैं दूसरी साइड अटैच करूंगी। अब आप सोच रहे हो मैं काउंट क्या कर रही हूँ, तो गाइस टोटल मैंने यहाँ पर अठारह कॉर्ड अटैच किए थे, तो मैं नाइन कॉर्ड के अंतर पे यहाँ पर अटैच कर रही हूँ। तो आपको फोर कोने यहाँ पे काउंट करके बना लेने होंगे। तो ये देखिए मैंने जो फर्स्ट अटैच किया था उसके बाद से मैंने नाइन यहाँ पे कॉर्ड काउंट किया, गांठें जो दिख रही थी जो कॉर्ड की, और उसके बाद मैंने फिर से यहाँ पर इस तरह से अटैच कर रही हूँ और एक सिंपल सी नॉट के साथ यहाँ पर इस तरह से देखिए मैंने नॉट लगा लिया और यहीं पे मैं इसे कट कर कर स्टिक कर लूँगी और इस वाले कॉर्ड को इसके साथ नॉट लगाऊंगी, या फिर आप पाइपिंग कर सकते हो या फिर नॉट लगा सकते हो, आप कुछ भी कर लो। यहाँ पर इस तरह से आपको बस ज्वाइंट कर लेना होगा इस रिंग में इस तरह से फंसाते हुए। सो गाइस बस आपको चार कोने बना लेने होंगे। आप अपने कॉर्ड को काउंट कर लो, क्योंकि हमारे अट्ठारह कॉर्ड है तो नाइन नाइन कॉर्ड पे हमारे स्पेस पे हमने दोनों तरफ अटैच कर लिए हैं। अब जब इन दोनों का बीच आप निकालोगे ना गाइज, इस तरह से आप पहले इसको कट करके स्टिक कर लो, फिर मैं आपको आगे बताती हूँ। मैं इस तरह से इसे स्टिक कर लूँ, फिर आपको समझाती हूँ गाइज यहाँ पर। तो यहाँ पर दोनों कॉर्ड के जो बीच में अंतराल आपको दिख रहा होगा, नाइन नाइन कॉर्ड हमने नीचे से जो अटैच किए थे उससे काउंट किया। अब यहाँ से काउंट करेंगे वन टू थ्री फोर, तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर बीच आ रहा है ना हमारा, तो अब मैं यहाँ पर अटैच करूँगी। मैं आपको एक बार अच्छे से समझाती हूँ। वन टू थ्री फोर फाइव, तो यहाँ पर हमारा आ रहा है ना, तो अब यहाँ पर मैं कॉर्ड को सरका दूंगी दोनों तरफ से और स्पेस बना लूँगी रिंग में, ताकि मैं यहाँ पर इस कॉर्ड को यहाँ पर फंसा सकूँ। तो ऐसे ही आप कॉर्ड को बिल्कुल अच्छे से काउंट कर करके एक एक्यूरेट यहाँ पर फोर कोने बनाकर और इस तरह से अटैच कर ले। तो यहाँ पर देखिए मैंने थर्ड कॉर्ड भी अटैच किया, अब इधर से one two three four five, तो यहाँ पर आ गए ना, तो यहाँ पर मैं इसे अटैच करूँ। तो आप देखो दोनों तरफ साइड से मैं काउंट करूँ ताकि मेरे मुझे बीच मिल जाएगा इस। तो इस तरह से जब बीच मिल जाए तो आपको यहाँ पर इस तरह से रिंग में स्पेस बनाकर और किसी नुकीली चीज़ के हेल्प से इस तरह से आपको इसमें इंसर्ट कर लेना होगा। बहुत ईजीली से इंसर्ट हो जाता है। और इसी के साथ देखिए मैंने यहाँ पर इंसर्ट कर लिया और सभी बेल को अटैच कर लिया और कितना ज़्यादा ब्यूटीफुल दिख रहा है। I hope आपको मेरा पसंद आया वीडियो। अगर पसंद आया तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर ले। एंड मेरी इस वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए thank you. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।